हलो दोस्तों रोयल संस्तान उदेपुर के ओनलाइन प्लेटफोर्म पे आपका हार्दिक स्वागत है जैसा कि आप सभी को पता है कोरोना महामारे की वज़े से अभी अभी बाउग भी प्रेशान है और इस्टुडेंट्स भी प्रेशान है कि हम कहा है एड़ीशन लें कैसे ए असमन जिसकी इस्तति में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं कि इस टायम का कुछ भी सदुपयोग नहीं कर रहे हैं केवल और केवल वो इंतजार कर रहे हैं कि देखते हैं आगे गवर्मेंट का क्या डिशिजन आता है तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दू कि जो बच्चे ग्यारवी पास करके बारवी में आये हैं उन बच्चों के पास क्योंकि इस साल एकजाम नहीं हो रहा कोई बात नहीं नेक्स सेशन में तो एकजाम होगा तो जिस भी कम्पिटिशन बेटोगे वो भी आपको फायट करना प्लस आपको बोर्ड क्लास भी फायट करनी है तो उ आपको वाँ एडविशन ले लेना चाहिए अब ये डविशन लेने की दो केस बनते हैं आपके पास पहला इनके लिए हैं जो बच tattoo car इस बार बोड़ परिक्षा वे उकषिए मनतले एम बातले लियं तो आपके पाता केस है एक केशं मनता हैं कि हम ओनलाइन पड़े और दूसरा केशं मनता हैं ओफ लाइन तो ओप लाइन में दो केशं मंते हैं यहां पर भी कि जब तक जब तक लोग डाउन ओपन नहीं हो इस्कूल in saf्र इस्टिटूट के लिए तब तक तो गर बेट के पढ़ना चाहते हो कि सर हम तो पूरी साल घर पे बेट के ही तियारी करना चाहते हैं आप क्या फीश लोगें तो हमारे यहां एगरी कल्चर बाइलोजी और मैतेमेटिक्स मतलग अगर अगर बच्चा है तो उसकी फीश है 25,000 अब बनता है सेकिंड वाला केस सेकिंड वाले केस के अंदर बच्चा ओफलाइन मोड का कहलाएगा जब तक रिजल्टर नहीं आता है कि भाई ओपन कब करे तब तक तो आपको ओनलाइन पढ़ाए जाएगा और उसके बाद में ओफलाइन पढ़ाए जाएगा यहां जो मैं फीश बता रहा हूँ वो उस बच्चे की स्कूल की फीश प्लस कोचिंग फीश दोनों फीश सामिल हैं तो आप देखो कितनी फीश है हिंदी मीडियम की फीश है केवल 45,000 रुपे आपके कोई भी सब्जेट क्यों नहीं इसके अलावा आर्बियस मीडियम में ह तो आप से मेरा निवेदन है कि आप जो है जल्दी से जल्दी डिशीजन ले उसके बाद में जो इंस्टिटूट आपको बेथरी लगता है उसमें एडिविशन ले अब यह क्या पता करे कि कौन सा इंस्टिटूट अच्छा है और कौन सा इंस्टिटूट अच्छा नहीं ह तो मेरा आपसे निमेदन है सभी गार्जन से कि आप आज का टाइम एसा है कि आप घर बेटे पता कर सकते हो कि कौन सा सही है कौन सा नहीं है उसके लिए क्या करना आपको आपको हमारे बोर्ड का रिजल्ट चेक करना है कि इस साल हमारा क्या रहा है आज से दस साल पहले रोल का कैसा रिजल्ट था टोब चल रहा था उससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि यां तो हर बार फशल बोनी पड़ती है और हर बार काटनी पड़ती है और अगर आप कहीं पर भी लापरवाई कर देते हो तो आपका रिजल्ट भीड़ जाएगा तो रिजल्ट आप घर बेटे हैं हमा पूरी राजस्तान में सबसे बेतरे रिजल्ट है लेकिन वह भी आपको मेरे कहने पर नहीं मानना में प्रिक बता रहा हूं जिससे आपको पता करना है आप इस संस्तान के जो मोबाईल नंबर है उस पर कोल करो जो आपकी स्क्रीन पर आ रहे होंगे उन पर फोन करो और यह यहां का रिजल्ट के सा रहा टोपर का हमें तो रोल नंबर दे दो तो हमने आपको मालो कोई भी रोल नंबर दे दिया मालो 5638295 यह आपको हमने रोल नंबर दे दिया मालो तो अब आपको क्या करना है यह रोल नंबर देखोगे तो आपको हमारे टोपर का रिजल्ट पता लग जाएगा तो एक इस्कूल के रोल नंबर शीरीज में आते हैं शीरीज में आते हैं तो आपको क्या करना है कि इस 95 के पहले और 95 के बाद में वो सबी बच्चों का रिजल्ट पटापट चेक कर लेना है जब तक कि सेम इस्कूल का नाम आ रहा है इसका मतलब इस इसका मतलब है यह बैठरिन इंस्टिटूट नहीं है यहां पर केवल होशार बच्चों पर ध्यान दिया जा रहा है नॉर्मल बच्चों पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है यदि आप देखते हो और कि यार 95 वाला तो है जो है इसके तो बैठरिन नंबर आये लेकिन एवरे बोक्स में डाल सकते हैं कॉल करके पोच्च सकते हैं आपने वीडियो देखा इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद थेंक्यू थेंक्यू वेरी मुच